हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो मैं आज आप लोगों के लिए basics of stock market part one ये इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ कि हमको क्या, किस तरीके से अच्छा स्टॉक सेलेक्ट करना चाहिए, हमको किन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। बहुत बार क्या होते हैं, जो न्यू बिगिनर होते हैं, जो बिगिनर्स होते हैं, वो बहुत बार एक्साइटमेंट में कुछ इस तरीके से गलतियाँ कर देते हैं स्टॉक मार्केट में, जिसकी वजह से उनको नुकसान हो जाता है, उनको लॉस हो जाता है, ठीक है। तो इसमें मैं उन सब चीज़ों को कंसिडर, उन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि मतलब जो न्यू बिगिनर हैं उनको लॉस ना हो, उनको वो अच्छा स्टॉक सेलेक्ट करें, और किस तरीके से जो पहले से भी स्टॉक मार्केट में है वो उनको किन किस चीज़ों को कंसिडर करना चाहिए जिससे वो लोग एक लॉन्ग टर्म में बढ़िया प्रॉफिट, अच्छा प्रॉफिट, अच्छा रिटर्न वो लोग कमा सकें, राइट। तो इन सब चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे कि स्टॉक मार्केट में क्या-क्या बेसिक चीज़ें हैं जो कि हमको ध्यान देना चाहिए, राइट फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक disclaimer. This video is only for knowledge and educational purpose. Stock market investment involve risk, और कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले प्लीज़ आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लीजिए, आपकी अपने खुद की रिसर्च कीजिए, उसके बाद ही कोई इन्वेस्टमेंट कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए चलते हैं अपने प्रेजेंटेशन की तरफ। चलिए फ्रेंड्स, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो जब बेसिक ऑफ स्टॉक मार्केट की बात हो ही रही है तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं स्टॉक मार्केट के दिग्गज वॉरेन बफे जी का क्या कहना है स्टॉक मार्केट के ऊपर। वो इस दुनिया के अभी तक के सबसे सक्सेसफुल इन्वेस्टर्स में स्टॉक मार्केट के सक्सेसफुल इन्वेस्टर्स माने जाते हैं, ठीक है। तो वॉरेन बफे जी का क्या कहना है, किस तरीके से हमको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए स्टॉक मार्केट पे, उस पर थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं पहले, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए, वॉरेन जी बफे, वॉरेन बफे जी जो एडवाइस करते हैं स्टॉक सिलेक्शन के लिए वो इस तरीके से, invest in what you know and nothing more, ठीक है। बहुत सिंपल सा फंडा, जिसके बारे में आप जानते हैं उस पर इन्वेस्टमेंट कीजिए, बस और कुछ नहीं। जिसके बारे में आपको न्यूज़ नहीं है, जिसके बारे में आपको पता नहीं है, उस पर इन्वेस्ट मत कीजिए। इसका मतलब ये भी है कि अगर आपको किसी के बारे में पता नहीं है तो उसके बारे में आप जानिए, आप अपनी रिसर्च कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इकट्ठा कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा उस, उसके बिजनेस के बारे में जानिए, उस पर ही इन्वेस्टमेंट कीजिए। जिसके बारे में आप नहीं जानते, जस्ट कि कोई आपको बताता है कि ये है, आपको उसका आइडिया नहीं है, तो कभी भी उस पर आप इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। हमेशा रिसर्च कीजिए अपनी, अच्छे से जानिए, लोगों से सलाह लीजिए, एडवाइस लीजिए, लेकिन इन्वेस्टमेंट सब कुछ जानने के बाद ही कीजिए, ठीक है। चलिए आगे।
Never compromise on business quality. देखिए बिजनेस क्वालिटी पे कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। आपको पता होना, आपको बिजनेस की जो क्वालिटी, अगर आपको लगती है कि ये बिजनेस फर्दर आगे दस साल में ये अच्छा नहीं चलेगा, पाँच साल में ये अच्छा नहीं चलेगा, राइट, इसका बिजनेस नहीं है, तो उसमें कॉम्प्रोमाइज़ आप कभी मत कीजिए। हमेशा उस पर कॉम्प्रोमाइज़ कीजिए, उस पर कभी कॉम्प्रोमाइज़ मत कीजिए बिजनेस की क्वालिटी के ऊपर, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल मैं बता दूं, जैसे रिलायंस हो गया, ठीक है, तो रिलायंस का मुझे पता है बहुत बड़ा बिजनेस है, बहुत सेगमेंट को कवर करता है और रिलायबल कंपनी है, तो ये चलेगी बहुत अच्छा, तो मैं डेफिनेटली इस पर इस पोजीशन बनाऊंगा और इसको एक लंबे टाइम तक के लिए मैं होल्ड करूँ, because मेरे को उसकी बिजनेस पे भरोसा है कि ये लंबे टाइम तक चलेगा, राइट। फॉर एग्जांपल आपका हो गया हिंदुस्तान यूनिलीवर हो गया, ठीक है। अब जैसे उन, उसका प्रोडक्ट क्या है, टूथपेस्ट, टूथपेस्ट हो गया आपका, चाय पत्ती हो गई, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो नॉर्मल ग्रोसरी में, हाउस होल्ड आइटम्स में डेली बेस पे हर घर में होता है, हर घर में मिलता है। तो फिर मुझे पता है कि हाँ ये ये इसका जो बिज़नेस है वो बहुत बढ़िया बिज़नेस है, तो डेफिनेटली हिंदुस्तान यूनिलीवर को भी मैं कंसिडर करूँगा, राइट। तो इस तरीके से आपकी थिंकिंग होनी चाहिए बिजनेस क्वालिटी के ऊपर, ठीक है। When you buy a stock plan it to hold for ever. जब भी आप कोई स्टॉक बाय करते हैं तो प्लान कीजिए कि आप इसको हमेशा के लिए रखेंगे, तब आप उसको बाय कीजिए। देखिए कितनी बड़ी बात उन्होंने बोली है। देखिए, if you are not thinking about owning a stock for ten years, don't even think about owning it for ten minutes. देखिए अगर आपको स्टॉक के बारे में पता है कि मैं इसको दस साल नहीं रख पाऊंगा, पाँच साल नहीं रख सकता मैं इसको, तो आप उसको अपने पोर्टफोलियो में दस मिनट के लिए भी मत रखिए। देखिए our favourite holding period is for, जो फेवरेट होल्डिंग पीरियड है वो हमेशा के लिए होना चाहिए, ठीक है। The stock हमेशा के लिए मतलब है जब आपको लगे कि आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न मिल गया, ठीक है, तो वहाँ आप बिल्कुल प्रॉफिट बुक कीजिए, और प्रॉफिट बुक करना भी चाहिए, बट आपकी थिंकिंग ये होनी चाहिए, वॉरेन बफे जी का कहना ये है, राइट। देखिए अब आगे चलते हैं और क्या कहते हैं ये, the stock market is design to transfer money from stock market design ही किया गया है जो एक्टिव हैं, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट में रहते हैं, उनसे जो पेशेंस रखते हैं उनकी तरफ स्टॉक्स डालने जाने के लिए, जब, जब उसके उनके पास स्टॉक जाता है तब उस स्टॉक की वैल्यू बढ़ने लगती है, राइट। तो चलिए अब क्योंकि वो उसको होल्ड करते हैं, राइट, तो ऑब्वियसली डिमांड बढ़ता है, फिर उसके बाद तो स्टॉक की रियल वैल्यू पता चलती है, अदरवाइज सेल ही होता रहा तो उसकी वैल्यू गिर जाती है, राइट। तो ये है कि जो एक्टिव है उनसे पेशेंट की तरफ। अब देखिए फॉर एग्जांपल ये जो बोल रहे हैं ना, our favourite holding period is for ever, इसके पीछे क्या इनका थिंकिंग है इसके बारे में डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। देखिए जैसे ये हुआ हमारा रिलायंस इंडस्ट्री का स्टॉक, ये देखिए ये जब आया था साठ रुपये पचपन रुपये, उसके बाद फिर ये सात सौ रुपये तक गया। सबको पता था बहुत बढ़िया स्टॉक है, लेकिन उसके बाद हुआ करप्शन, करेक्शन, करेक्शन के बाद लोगों ने की प्रॉफिट बुकिंग और ये चल गया दो सौ अस्सी पे। बहुत लोगों ने यहाँ पे पोजीशन बनाई होगी सात सौ में कि ये तो ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पे बहुत लोग बेचारे फियर में निकल गए होंगे। बट उसके बाद देखिए फिर पाँच सौ गया। अब पाँच सौ में जब आए होंगे तो फिर लोगों ने अपनी होल्डिंग बनाई होगी, सब लोगों ने खरीदा होगा। बट उसके बाद जो पेशेंटली इसको होल्ड किया होगा वही यहाँ पहुँच पाया होगा 2100 के रेट में। अदरवाइज़ सारी जनता जो बहुत, जो लोग पैनिक कर गई होंगी वो लोग निकल गई होंगी जब ये 300-400 के आसपास आया था, ठीक है, जबकि ये स्टॉक बहुत बढ़िया था, सबको पता है, ठीक है। तो यही कहना चाह रहे हैं कि देखिए 10 साल ये एक रेट में ट्रेड किया और 10 साल एक रेट में ट्रेड करने के बाद ये सीधा 3-4 गुना हो गया। और अभी भी लोगों ने होल्ड किया होगा, जो जिन लोगों ने यहाँ लिया है 50-60 के रेट में, तो सोचिए ये स्टॉक कुछ नहीं पता आज से 10 साल बाद, 5 साल बाद, 8 साल बाद, 20 साल बाद क्या पता ये 10,000, 20,000, 25,000 कितने में ट्रेड करे, राइट फ्रेंड्स। तो लोगों की अपनी होती है, जब प्रॉफिट बुकिंग लोग को लगता है वो लोग करते हैं, बट स्टिल जो बेस्ट है किसी स्टॉक का आपको नहीं पता वो कब जाए, अगर वो क्वालिटी स्टॉक है तो। तो हमेशा कोशिश ये होना चाहिए मेंटलिटी कि उसको हम लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करें। यही की नहीं बात बता रहा हूँ, एक और आपको मैं एग्जांपल अभी रिसेंट का ही दे देता हूँ, अभी रिसेंट का ही एग्जांपल है, ये है टेस्ला। टेस्ला का स्टॉक देखिए आप, फॉर एग्जांपल टेस्ला यूएस की कंपनी है, राइट। इस, इसका स्टॉक देखिए टेस्ला, ये जो टेस्ला था ये देखिए four U S dollar, five U S dollar इसी में ट्रेड करता रहा 3-4 साल तक। उसके बाद बढ़ा, फिर वो 20 30 25 यूएस डॉलर में ही वो ट्रेड करता रहा, राइट, तीस डॉलर, फिर यहाँ देखिए करीब तीस डॉलर फिर आ गया था ये 10 साल, मतलब नौ दस आठ नौ साल ये वही तीस रुपये चालीस रुपये के रेट पे ट्रेड कर रहा था। उसके बाद ये सीधा कैसा जंप लिया इसने, यहाँ लोग निकल गए होंगे बहुत सारे प्रॉफिट बुक एक सौ साठ डॉलर हुआ तो, बट उसके बाद वो रुका नहीं, वो स्टॉक चलता रहा और वो स्टॉक चला गया हज़ार डॉलर की तरफ, मतलब चौहत्तर हज़ार रुपये तक वो स्टॉक चला गया। कहाँ से? तीन चार डॉलर से, तीन चार डॉलर से, ठीक है, मतलब पाँच डॉलर से, मतलब तीन सौ पचास रुपये से वो चौहत्तर हज़ार हो गए। सोचिए कितने टाइम्स का रिटर्न हुआ। और वो जो एलन मस्क जी हैं जिसके ओनर हैं, वो बन गए दुनिया के सबसे अमीर आदमी। हालाँकि अभी फिर अमेजॉन जेफ बेजोस जी ने ऊपर आ गए, बट फिर भी वो एक साल पहले कहीं नज़र नहीं आते थे और एक साल के अंदर वो बन गए दुनिया के सबसे अमीर आदमी। तो ये कब किस स्टॉक की रियल वैल्यू पता चलेगी वो आप नहीं कह सकते। तो इसीलिए हम हमेशा है कि पेशेंटली आप होल्ड किए रहिए, देखिए उसको। प्रॉफिट बुकिंग डेफिनेटली करना चाहिए, वो अपनी इंडिविजुअल प्रायोरिटी है जब भी करने का मन हो। बट जो वॉरेन बफे जी के अकॉर्डिंग हमेशा को सोच होनी चाहिए कि होल्ड it for ever, ठीक है। डाइवर्सिफिकेशन can be dangerous. देखिए वो कह रहे हैं कि मतलब 100 स्टॉक्स मत खरीदिए क्योंकि आप हर किसी पे टैब नहीं रख पाएंगे कि करंट स्टेटस क्या है और कंपनी किस तरह से इंपैक्ट हो रही है। तो बिल्कुल डाइवर्सिफिकेशन अच्छी चीज़ है अगर 8 10 15 स्टॉक का करते हैं, पर 100 स्टॉक का करना, डाइवर्सिफिकेशन करना नॉट एडवाइजेबल, वो ठीक नहीं है। ये कह रहे हैं कि आपको पता होना चाहिए कि आप जो भी कर रहे हैं उसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, ठीक है।
इसीलिए बहुत ज़्यादा diversification is can be dangerous, ठीक है। Most news is new is noise not news. As investors we need to ask ourselves if a news item truly impacts our company's long term earnings power. As a investor हमको पता होना चाहिए कि जो न्यूज़ है, न्यूज़ आइटम है, वो लॉन्ग टर्म में इंपैक्ट करेगी कि नहीं, आज से पाँच साल दस साल के लिए इंपैक्ट करेगी, ऐसा तो नहीं कि दो महीने का इसका इंपैक्ट हो। ये चीज़ हमको बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए। और न्यूज़ पे, न्यूज़ जो होती है नॉइस होती है, तो नॉइस पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए, राइट। अगर कंपनी के फंडामेंटल अच्छे हैं तो डेफिनेटली कंपनी ग्रो करेगी, तो सिर्फ किसी न्यूज़ पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए। हालांकि अगर उसका इम्पैक्ट दस साल के लिए नहीं हो रहा है तो पाँच साल के लिए तो नहीं है, चार साल के लिए, लॉन्ग टर्म में वो इम्पैक्ट नहीं हो रहा है तो ठीक है फ्रेंड्स, ये बोलते हैं। और फॉर एग्जांपल अभी ग्लेनमार्क की एक न्यूज़ आई थी कि उन्होंने दवाई बना दी है, तो फिर उसके बाद उसका जो शेयर भागा था ना वो काफ़ी टाइम से एक दिन के अंदर ही बहुत ज़्यादा भाग गया था। उसके बाद वो बेचारा वो शेयर फिर नीचे आया, बहुत लोग उसमें फंसे थे और फिर वो अटक के रह गए बेचारे। तो इसीलिए न्यूज़ पे बहुत जल्दी ट्रस्ट करके पोजीशन बनानी भी नहीं चाहिए और कुछ करना भी चाहिए। बेसिकली आप फंडामेंटल्स कंपनी की देखिए और उसके बाद क्वालिटी स्टॉक्स देखिए कैसी है, उसका बिजनेस कैसा है, उसके बाद सोचिए और लॉन्ग टर्म सोचिए, ठीक है। Investing is not a rocket science but there is no easy button, ठीक है। रॉकेट साइंस नहीं है, सबको पता है। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपका आईक्यू बहुत अच्छा हो तभी आपको इन्वेस्टमेंट, एक, एक अच्छा इंसान, एक ठीक सोच वाला इंसान अगर सही तरीके से क्वालिटी स्टॉक बस चुन के उस पर अगर वो पेशेंटली अगर होल्ड करके बना रहे तो वो बहुत अच्छा रिटर्न पा सकता है। बट देखिए इसमें क्या है ना, बहुत लोग एक्साइटमेंट में बहुत लोग क्या करते हैं कि नहीं भाई हमारा आईक्यू बहुत अच्छा है, हम तो बहुत बेस्ट स्टॉक ढूंढे, तो वहाँ पे वो लोग बेचारे मार खा जाते हैं। तो इसीलिए, इसीलिए ये जो है स्टॉक मार्केट, इसमें ज़रूरी नहीं कि रॉकेट साइंस है या बहुत ज़्यादा आईक्यू की ज़रूरत है, ऐसा कुछ नहीं है। आप लोग सब समझ, सारे लोग इतने समझदार हैं, हर कोई इतना समझदार है कि वो एक अच्छा स्टॉक सेलेक्ट कर सकता है अगर उसके बेसिक्स को जाने तो कैसे सेलेक्ट करना है, ठीक है। बस know the difference between price and the value, बिल्कुल सही बात है। Price is what you pay, value is what you get. आप किसी स्टॉक की, के बारे में आपको पता है कि इसकी जो वैल्यू है वो ज-, अभी जो प्राइस है आप दस रुपये पे कर रहे हैं, पर पता है आपको कि इस स्टॉक की वैल्यू एक टाइम के बाद दस हज़ार रुपये होगी, ठीक है, पाँच हज़ार होगी, चार हज़ार होगी, तीन हज़ार होगी। तो देखिए जो प्राइस है वो दस रुपये जो आप पे कर रहे हैं और जो वैल्यू जो आप जब उसकी रियल वैल्यू जब होगी जब दस हज़ार, वो होगी उसकी रियल वैल्यू जो आपको मिलेगी, ठीक है, बिल्कुल सही बात, ठीक है। और the best moves are usually boring, सही बात है, best moves are usually boring. किसी स्टॉक को होल्ड करके रखना दस रुपये के रेट में पाँच साल तक बहुत बोरिंग टाइम है, ठीक है। बट जब वो दस रुपये से जब वो स्टॉक भागना शुरू होगा और वो जब दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ पहुँच जाता है तो वो होता है, वो बेस्ट मूव होता है, राइट। इसका एक और एग्जांपल मैं डिफरेंट सेगमेंट से, सपोज क्रिकेट है, क्रिकेट में राहुल द्रविड़ की इनिंग याद होगा टेस्ट मैच का, ऑस्ट्रेलिया के साथ जो इनिंग थी, सेशन बाय सेशन वो लोग हर सेशन पे होल्ड करके धीरे धीरे सौ बॉल, दो सौ बॉल इस तरीके से खेलते गए और हर सेशन जीता, तब जाके मैच जीते। आज राहुल द्रविड़ की वो इनिंग सबको याद है, क्यों?
बोरिंग था वो, लोग दो तीन साल बैठे थे, देख रहे थे, ठीक है, कुछ नहीं रन बन रहे, धीरे धीरे बन रहे, ठीक है, बट फिर भी वो क्या था, वो उनका बेस्ट मूव था जब उन्होंने अल्टीमेटली इंडिया को जिताया वो राहुल द्रविड़ जी ने। तो ये होता है बेस्ट मूव। टेस्ट मैच में जैसे एक एक सेशन जीतना होता है, एक एक सेशन इंपॉर्टेंट होता है, वैसे ही स्टॉक मार्केट में एक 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 क्वार्टर, एक एक क्वार्टर इंपॉर्टेंट होता है। हर क्वार्टर को धीरे धीरे देखते रहिए, देखते रहिए, फिर उसके बाद होता है बेस्ट मूव, ठीक है। Low cost index funds are sensible for most investors. देखिए बहुत बार क्या होता है ना, एक्सेसिव रिस्क लेने के चक्कर में, इमोशंस के चक्कर में बहुत ज़्यादा, बहुत बार क्या होता है जिसके बारे में आपको आइडिया भी नहीं, वहाँ आप लोग, वहाँ बहुत सारे इन्वेस्टर्स जाके फंस जाते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ ठीक नहीं है, तो वो चीज़ ध्यान रखने वाली चीज़ है, ठीक है। Only listen to those you know and trust. देखिए ये आपके जो आसपास वाले हैं जिस पे आप ट्रस्ट करते हैं उनकी सुनिए, वो आपको हमेशा ठीक एडवाइस करेंगे, लेकिन अपने से ही दिमाग लगा के अच्छा स्टॉक आपको खुद से चूज़ करना है, ठीक है। और एक और चीज़, इसका ये ज़रूरी नहीं जिसको आप जानते हैं, ठीक है, इसमें ये भी मतलब हो सकता है जैसे जिस कंपनी के, के मैनेजमेंट को आप जानते हैं कि हाँ ये मैनेजमेंट अच्छा है, ये अपने शेयर होल्डर्स का सोचती है, ये सबका टेक केयर करती है, ये इस कंपनी को आगे ले जाएगी। तो आप अगर किसी मैनेजमेंट पे आपको ट्रस्ट है किसी कंपनी के, तो आप उनकी भी सुनिए, ठीक है, कि हाँ ये मैनेजमेंट झूठ नहीं बोलेगी, ये अच्छा करेगी, राइट। उनके बारे में भी रिसर्च की, उनके बारे में भी सोचिए। तो ये चीज़ें हैं जो वो ये कहना चाह रहे हैं। वॉरेन बफे जी का जो बर्क, बर्कशायर हैथवे की जो स्टॉक है ना, जिसके वो मालिक हैं, सीईओ हैं जिसके, आज बर्क, बर्कशायर हैथवे का एक शेयर की प्राइस पता है आप लोग कितनी है? करीब करीब तीन करोड़ रुपए एक शेयर की प्राइस है, ठीक है। और वॉरेन बफे जी टॉप टेन में आते हैं वर्ल्ड के रईसों में, ठीक है। चलिए अब एक स्टॉक को खरीदने में क्या-क्या फैक्टर्स होने चाहिए, क्या हम लोग को देखना चाहिए, उस पर थोड़ा सा डिस्कशन हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहले आ जाता है R O C, return on capital employed. मतलब रिटर्न, देखिए पहले मैं बता देता हूँ, return on capital employed is a financial ratio that can be used assessing company's profitability and capital efficiency. किसी कंपनी में, ठीक है, आपने कितनी, आपने जो इक्विटी लगाई उसके कैपिटल को परचेज, जो कैपिटल आपने परचेज किया उस कैपिटल से आपको कितना रिटर्न आया, कितना इनकम आया, कितना अर्निंग्स बिफोर इंटरेस्ट और टैक्स आया, वो होता है आर ओ सी, ठीक है, कि आपने जो कैपिटल खरीदे उससे कितना आपने प्रॉफिट जनरेट किया, ठीक है। तो R O C equal to EBIT divide by capital. ज़्यादा टेक्निकल में नहीं जाऊंगा, मैं आप लोग को मोटा मोटा समझा देता हूँ कि आप लोग को ईजी पड़े, ठीक है, बस आप बेसिक थोड़ा सा इसका समझ लीजिए, ठीक है। R O C equals to EBIT divide by capital employed, ठीक है। EBIT is earnings before interest and tax, जो आपकी अर्निंग्स होती है बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स वो होता है एबिट।
जब आप उस पर इंटरेस्ट टैक्स माइनस नहीं करते, वो इंटरेस्ट टैक्स उसमें रहता है, राइट। तो capital employed is equal to total assets minus current liabilities. और एसेट्स क्या होते हैं? जो एसेट्स होते हैं वो जो टोटल इक्विटी शेयर है, रिजर्व्स और सरप्लस, कितने रिजर्व्स और कितने सरप्लस है, प्रेफर्ड इक्विटी कितनी है, ठीक है, जो फ्रेंड्स और उनसे आपने इक्विटी में कितना उनको जब लगाया तो आपने उनसे कितने लिए, राइट। और लायबिलिटीज, लायबिलिटीज करंट लायबिलिटीज होते हैं, नॉन करंट लायबिलिटीज होते हैं, उसमें शॉर्ट टर्म होता है डेट होता है, लॉन्ग टर्म डेट होता है, आपके ट्रेड्स होते हैं, डिफर्ड टैक्स लायबिलिटी होता है, एडवांसेस ओवर ड्यूज होते हैं, अदर और मतलब इस तरह के आपकी लायबिलिटीज़ होती है, ठीक है। तो ये होता है ROCE। तो ROCE जो है वो नॉर्मली जो होता है वो अगर टेन परसेंट से नीचे है तो उसको उतना अच्छा नहीं माना जाता। और ROCE जितना अच्छा है, ठीक है, जो आपने जो आपने कैपिटल पे लगाया उससे जितना ज़्यादा आपको प्रॉफिट निकल के आ रहा है, तो वो जितना अच्छा हो वो कंपनी उतनी अच्छी मानी जाती है, उसका जो फंडा उनके उसके फंडामेंटल्स, उसके जो प्रॉफिट्स जो निकल के आते हैं, राइट। तो ROCE अगर ट्वेंटी परसेंट या उसके आसपास हो, उससे ऊपर हो, पंद्रह परसेंट से ऊपर हो, तो आप उसको एक अच्छा मानिए, फोर्टीन परसेंट से ऊपर हो आप उसको एक अच्छा ROCE मान सकते हैं, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, ठीक है। ये आप फोर्टीन परसेंट एंड एबव आप इसको अच्छा मान सकते हैं। और दस परसेंट से नीचे, अगर दस परसेंट से नीचे है ROCE, ठीक है, तो आप इसको मतलब आप इसको दे उसके बारे में फर्दर रिसर्च कीजिए, हो सकता है उसके फंडामेंटल्स तो आ, आगे चल के उसके ROCE जो बेटर हो, हो सकते हैं, राइट। उस पर क्या क्या फैक्टर्स होते हैं वो सब देखना ज़रूरी है, ठीक है। Return on equity, return on equity ये मेजर फाइन मतलब आपने जितनी भी इक्विटी लगाई, ठीक है, उससे जो भी इनकम निकल के आया, ठीक है, डिवाइडेड बाय टोटल इक्विटी, जो आपकी टोटल इक्विटी है वो है equity share capital, reserve surplus और प्रेफर्ड इक्विटी और डेट भी, प्लस डेट, जो डेट है, डेट है कंपनी पर वो भी, तो वो भी बहुत ज़रूरी देखना। तो ROE में बहुत बार क्या होता है ना, डेट, डेट होता है तो डेट को आप देखिए कि डेट बहुत ज़्यादा तो नहीं है, नहीं तो ROE अच्छा आ जाएगा बट डेट की वजह से वो कंपनी का परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं हो सकता है फ्यूचर में, राइट। तो वो चीज़ें हमेशा ध्यान रखिए, ठीक है। तो ROE भी बस यही नेट इनकम, नेट इनकम जो बस इसमें ये होता है कि आप इंटरेस्ट और एक्सपेंसेस और जो भी है टैक्स वो सब माइनस करने के बाद जो नेट इनकम आता है रेवेन्यू से माइनस करने के बाद वो होता है नेट इनकम, ठीक है। तो ये भी है, ये भी पंद्रह परसेंट के ऊपर आप इसको अच्छा बोल सकते हैं, ठीक है, और दस परसेंट के ऊपर आप इसको उतना अच्छा नहीं होता है, बट फिर भी आप उसके बाद भी कंपनी के फंडामेंटल्स देखिए, लॉन्ग टर्म में हो सकता है वो बेटर होता जाए, ठीक है। तो वो चीज़ें ध्यान दीजिए, ठीक है। तो ये होता है रिटर्न ऑन इक्विटी। सपोज आपका नेट इनकम निकल के आ रहा है बीस लाख रुपए, ठीक है, और जो टोटल इक्विटी है वो, वो निकल के आ रहा है आपका, जो टोटल इक्विटी आपने लगाया है वो लगाया है एक करोड़ रुपए, ठीक है। तो वो आपका जो ROE हो जाएगा वो ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा, ठीक है। ये बस ये, ये आप समझ लीजिए।
OPERATING PROFIT हुआ, अब आपके जो OPERATING PROFIT है वो जो टोटल रेवेन्यू होता है माइनस जो टोटल एक्सपेंसेस होता है, ठीक है। OPERATING PROFIT minus cost of goods sold, operating expense, depreciation, amortisation, ठीक है। तो जितना आपका, जितना भी ऑपरेटिंग जो OPERATING PROFIT होता है, जो टोटल रेवेन्यू, जितना आपका रेवेन्यू जनरेट हुआ उससे आप माइनस कर दीजिए। टोटल एक्सपेंसेस को जब आप माइनस कर देते हैं, ठीक है, तो वो आपका OPERATING PROFIT होता है। तो OPERATING PROFIT भी देखिए अगर twenty thirty percent, twenty percent की रेंज में है तो ये अच्छा है, फिफ्टीन परसेंट की रेंज में है तो भी ठीक है, दस परसेंट से नीचे है तो थोड़ी सी सोचने वाली चीज़ है, वहाँ पे थोड़ा आपको रिसर्च करना पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये सब तीन फैक्टर मैंने अभी डिस्कस किए, बाकी के फैक्टर्स भी मैं आगे वीडियोस में डिस्कस करूँगा। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आगे भी जो अच्छे किस कुछ इस तरह के वीडियोस, कुछ अच्छे इन्फॉर्मेशन, कुछ अच्छी थिंकिंग आप लोगों के साथ शेयर करना हो तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है फ्रेंड्स। तो फिर thank you so much for watching this video. Please subscribe to my channel, please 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 subscribe to my channel कि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे कि मैं आप लोगों के लिए इस तरीके से अच्छी वीडियोस बनाता रहूँ, जिससे हम लोग एक अच्छी एनालिसिस करें और एक अच्छे डिसीजन, एक अच्छे कंक्लूजन पे निकले, राइट। ठीक है फ्रेंड्स, तो thank you so much for watching this video, thank you so much.